हेलो दोस्तों, मैं हूँ दीपाली और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम chicken biryani कैसे बनाते हैं वो देखें, वो भी कुकर में बहुत ही सिंपल से तरीके से झटपट बन जाएगी। तो इसके लिए आधा किलो चिकन मैंने अच्छे से वॉश करके लिया है। तो उसमें एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन उसको मैंने बारीक पीस के डाला है। नमक डालेंगे बड़ा चम्मच। लहसुन मैंने बारह या पंद्रह कलियाँ है, उस हिसाब से लिए, ज़्यादा यूज़ करना है लहसुन और अदरक हमें यहाँ पे। एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर डाली है। ये बेडगी लाल मिर्ची पाउडर है, बेडगी मिर्ची मसाला। तो इसको अभी हर एक चिकन पीस को अच्छे से कोट हो जाए इस तरह से इसको हम मिक्स करेंगे। तो मैं हाथ से इसको मसल लेती हूँ ताकि वो अच्छे से इसको कोट हो जाए। तो मैंने अच्छे से इसको ये लगा दिया है मसाला। तो इसको अभी साइड में रखेंगे दस पंद्रह मिनट के लिए, मिनिमम पंद्रह मिनट हमें इसको रखना है। तो तब तक हम बिरयानी के लिए तड़का तैयार करते हैं। तब तक हमारा जो चिकन है वो रेस्ट कर रहा है। तो दो बड़े चम्मच यहाँ पे तेल डाल दिया है, आधा छोटी चम्मच जीरा और खड़ा मसाला हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। उसमें तेज़पत्ता दो है, स्टार फूल एक है, बड़ी इलायची एक डाली है, दालचीनी और हरी इलायची दो, दालचीनी का एक टुकड़ा, तीन लौंग और तीन मिरी यानी पेपर वो डालना है और इसको आधा मिनट तक भूनना है जब तक कि हमारी जो मसाले फूल ना जाए तेल में। तो इलायची है, दोनों इलायची वो डबल हो जाएँगी फूल के। तो ये फूल चुके हैं और लौंग भी हमारी डबल हो चुकी है फूल के। अब इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे, मैंने बीच में काट लिया था। और यहाँ पे तीन बड़े साइज़ के प्याज ऐसे लंबाई में काट लिया है मैंने, उसको डाल देंगे। और प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक हमें इसको चलाते रहना है। प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अभी मैरिनेट किया हुआ चिकन इसमें डालेंगे, थोड़ा मिक्स करेंगे, चलाएंगे चिकन को। इसमें हमने नमक भी डाला हुआ है चिकन में, तो नमक की वजह से इसको पानी अभी छूटेगा। तो हमें इसमें ढक्कन डाल के रखेंगे तीन चार मिनट के लिए, मीडियम गैस रखेंगे ताकि इसमें चिकन को सो थोड़ा पानी छूट जाएगा। देखिए तीन मिनट के बाद मैंने ढक्कन निकाल दिया है, तो अच्छा खासा पानी इसमें आ चुका है। और ये पानी हम पूरा घटाएंगे नहीं, ऐसे ही रखेंगे। अब इसमें ही हम दो कटोरी चावल जो मैंने धो के रखे वो डालेंगे। यहाँ पे भिगो के रखने की ज़रूरत नहीं है। तो जिस कटोरी से हम चावल मेजर कर रहे हैं उसी कटोरी से हमें पानी भी मेजर करना है। तो यहाँ पे एक मैंने घर के एक कटोरी ली थी, उससे ये मेजर किया है। तो इसमें अभी आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ये सब डाल के मिक्स करेंगे। जो चिकन को जो पानी छूटा था वो पानी हमारी जो चावल है वो पकते समय एब्जॉर्ब कर लेगा और जो चिकन का जो पानी है उसका जो स्वाद है पूरा हमारा पके हुए चावल में आ जाएगा। तो इसलिए हमें वो पानी घटाना नहीं है चिकन में, ऐसे ही रखना है ताकि वो हमारे जो चावल है उससे एब्जॉर्ब हो जाए। तो अभी दो कटोरी मैंने चावल लिए थे, इसी कटोरी से मेजरमेंट लिया था मैंने। तो इसी कटोरी से मैं तीन कटोरी पानी डालूँगी, मतलब हमें डेढ़ गुना पानी डालना है दो कटोरी के लिए, तीन कटोरी पानी। तो पानी डाल दिया मैंने, तो थोड़ा सा मिक्स करेंगे और बाजू में तो चावल जो चिपका हुआ है उसको भी नीचे पानी में डाल देंगे। तो नमक हमने ऑलरेडी मैरिनेट करते समय डाल दिया था, तो आप थोड़ा सा चेक करके और भी डाल सकते हैं। तभी एंड में हम यहाँ पे कसूरी मेथी डालेंगे। मैंने थोड़ा सा नमक चेक किया था, कम था तो मैंने नमक थोड़ा सा ऐड कर दिया है। और एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी थोड़ा सा मैं इसको मसल के डाल रही हूँ। अब इसको ढक्कन लगाएँ और दो सीटियाँ लगाएँगे हम। मीडियम टू हाई गैस पे दो सीटियाँ चाहिए हमें यहाँ पे, दो से ज़्यादा सीटी नहीं करनी है। दो सीटी में चावल अच्छे से खिला खिला और पका हुआ अच्छे से हो जाएगा। तो दो सीटी होने के बाद 20-25 मिनट कुकर का ढक्कन खोलना नहीं है हमें, वैसे ही इसको पकने देना है। जो स्टीम अंदर होती है उस प्रेशर में हमें उसको पकने देना है। तो आप देख सकते हैं बिरयानी का कलर इतना प्यारा आया है, इतना सुपर आया है। तो इसको मैं पहले एक बार मिक्स कर लेती हूँ। मिक्स करने के बाद इसमें हम धनिया पत्ता भी डालने वाले बारीक काट कर। ये बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, मगर इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। चिकन से ज़्यादा ये जो पके हुए चावल है उसमें ही बहुत ज़्यादा स्वाद उतरा हुआ होता है चिकन का, तो खाने में बहुत मज़ा आता है, अच्छा लगता है। तो हम इसको सर्व कर लेते हैं। आप इसको अपने मन पसंदीदा रायता के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर टमाटर और प्याज के स्लाइस करके भी इसको सर्व कर सकते हैं। बहुत ही मस्त बनाई है बिरयानी, आप ज़रूर ट्राई करें। आपको अगर मेरी ये कुकर में बनी हुई chicken biryani की रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए thank you.